सभी साथियों को मेरा नमस्कार। Krishi duniyadari चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, आलू के दाम बाजार में लगातार बढ़ते जा रहे हैं। बहुत से लोगों के मन में सवाल होगा कि दाम क्यों बढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी तक देखा यह गया है कई सालों से आलू के दाम करीब करीब कांस्टेंट थे, यानी अभी तक आलू के भाव में इतनी तेजी देखने को नहीं मिलती थी। लेकिन अचानक ऐसा क्या हो गया जब आलू के दाम में इतनी तेजी से वृद्धि देखने को मिली, यानी जिन किसानों ने बड़े पैमाने पर आलू लगाया था उनको अच्छा मुनाफा हो रहा है, लेकिन सीधे तौर पर हम जैसे लोगों की जेब ढीली करनी पड़ रही है, यानी महंगाई की चपेट में हम लोग आते जा रहे हैं। तो बहुत से सवाल हैं, क्या वजह हो सकती है। तो अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंचते रहें। अगर बात की जाए लोकल खबरों की, तो बड़े-बड़े जो शहर हैं दिल्ली, नोएडा, लखनऊ, प्रयागराज, इनमें आलू के दाम 40 से 45 रुपए केजी के हिसाब से मिल रहे हैं। अगर यहीं लोकल मार्केट की बात की जाए तो 30 से 35 रुपए पर केजी के हिसाब से आलू मिल रहा है। वजह सीधा है, इस बार किसानों को भीषण गर्मी और बरसात दोनों की मार झेलनी पड़ रही है। यानी इतनी ज्यादा भीषण गर्मी की वजह से जो जायद में फसलें लगाई जाती थी, यानी लौकी, तुरई, कद्दू, लोबिया, रौसा, इन फसलों को गर्मी की मार झेलनी पड़ी, जिसकी वजह से किसान जैसे तैसे इनको बचा पाया है। उसके बाद अचानक तेजी से बारिश हुई, जिससे क्या हुआ, जो तराई के इलाके थे वो पूर्णतः भर चुके हैं और जो ऊपरी इलाके हैं उसमें भी जल भराव की स्थिति देखने को मिल रही है। अगर बात करें बेलवर्गीय सब्जी जैसे तुरई है, लौकी है, इनके लिए बारिश काल का रूप होती है, यानी बारिश के होते ही इनकी लताएं सड़ने लगती हैं, खराब होने लगती हैं, जिसकी वजह से सब्जी की जो पूर्ति है वो कर पाना बाजार में संभव नहीं होता है। इसलिए आलू को विकल्प के तौर पे देखा जाता है। तो बढ़ती जनसंख्या के हिसाब से चीजें लगातार बिगड़ती जा रही हैं, जिससे क्या हो रहा है कि मार्केट में सब्जी की पूर्ति नहीं हो पा रही है। और आलू जो है वो सदाबहारी सब्जी है, यानी इसको सब्जी का राजा भी कहा जाता है। आलू प्रमुख रूप से हर सब्जी में यूज होता है और वैसे भी आलू को हर तरह से यूज करते हैं और खाते हैं लोग। तो आलू के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अगर बात की जाए इसके निजात की, तो भीषण वर्षा को देखते हुए नहीं लगता है कि आने वाले एक दो महीने में महंगाई से राहत आपको मिलने वाली है। अगर जो जुलाई अगस्त में सब्जियां लगाई जाती हैं, अगर उनके समय पर चीजें बेहतर रहती हैं, बारिश अच्छी रहती है, इसके बावजूद अगर सब्जी की पैदावार अच्छी हो जाती है तो आपको महंगाई से निजात मिल जाएगी। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमसे जुड़ने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।